13 की ये जाते आते बच्चों में जो biological changes होने शुरू होते हैं, बड़े परिशान होते हैं, पस उपेश में होते हैं, कि ये क्या हमारे साथ होया है, हमारे जंदर की change हो रही है चाहना, उनको ऐसा लगने लगता है उस उमर के जो hormones हैं, वो उनको parents से दूर करते हैं, क्योंकि उनको जिस तरह की आज़ादी चाहिए, parents जानते हैं, कि ये उमर सही नहीं है, तो parents रोपे हैं, समझाते हैं, phone का use कम करो, internet कम करो, तुमारा दोस्त ठीक नहीं है, तुमारी company ठीक नहीं है, अच्छे दोस्त रखो, य उनको पता है कि यह उम्र फिसलने बनी है और बच्चों को लगता है कि मैं जहाँ जहाँ आजादी चाहता हूं यही दो लोग मेरे दुश्मन हैं पता निये डिजर्व नहीं करते हैं मुझे डिजर्व एचाइड लाइक मी फिर वो पेरेंट से जूट बोलना च्छीपाना हर बच्चा उस समरे जूट बोलना चुनू कर दिता है कुछ बहुत प्यारे मासूल बच्चा को छोड़ दू मैं यह दो परसेंट दाकि सब थोड़ा बहुत जूट तो बोली रियते हैं कुछ ज्यादा शादिर हो जाते हैं इतना खतरनाग जूर बोलते हैं, lie detection टेस्ट कर वा लेंगे, तो भी पकड़ मैंगे, इतना अच्छा जूर बोलते हैं, क्योंकि वहाने सीख लिए दोस्तों से इस सब करके. और ये जो उम्र है 13 से 19, जो गैंग एज है, ये जो दोस्त हैं, इनका असर इतना ज्यादा होता है, और आपकी personality कैसी है, हर गैंग में चार पास लोग होते हैं, उनमें से एक मुखिया होता है उनका, गैंग करनेता होता है, जो थोड़ा सा aggressive है, dominating है, assertive है, वो facilitate करता है सब के आपने decision making का सवाल कुछा, इसी पर सो समझेंगे, उसने कहा कि चलो सब फिल्म देखके आएंगे, तो बाकी चार फॉलोवर्स होते हैं, उचलते हैं, जी जी चलो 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 चलो, इन सब का self respect का level अलग-अलग है, जो नेता है, उसमें self respect बहुत ज्यादा है, इतनी ज्यादा कमी है, assertive नहीं है, submissive है, दब्बो है, डर्पोख है, वो बिचारे उसकी बात को फॉलो करते हैं, और ये जो चार है न, इन पर खत्रा बहुत ज्यादा है, क्यों जो नेता है, वो पहले से बिगड़ा हुआ है, वो habitual है कई चीजाँ का, और वो इन चारा को बोलता है, आज हम सब ड्रक्स प्राई करेंगे, उस नहीं रहा है, बता रहा है, अब इन चार में से एक के मन में एक ही ना करो, मम्मी ने उसको हजार बर समझाएगी, बिटा ये मत करना, वो पिचारा बूरी नहीं पा रहा है, घबराट हो रही है उसको, बड़े मुश्किल से मिम्याते वो एक वार कि उसमें बोला, में मियाना में तो बिल्ली की तरह से बोलना, कैट की तरह से बोलना, उसने का यार, मम्मी ने का था ठीक नहीं होता है, अब उसके बब जोर से ठाका मार गा, ये देको मम्मी का बच्चा, ये देको मम्मी का बच्चा, इसको दुद्दू पिला आजाएगा. तीन लोग बोलेंगा, रे कुछ नहीं होता, आजा आजा आजा, आजा आजा, इस नहीं होता, कर ले ट्राई, हम्री तो गर रहे हैं, कर ले ट्राई ओर इसी प्रेशर में ये बच्छा पहली भर फार बेर ऐसी घ्रुम करेगा. और मैंने पहले ही कहा कि रास्ता एक तरफा है वापसी का रास्ता नहीं इस प्रेशर को बोलते है पियर ग्रूप प्रेशर दोस्तों का प्रेशर मैं अपने बच्चे को किवले एक बद सिखाता हूँ बाकी पढ़ाई लिखाई तो मुझे पता है जिन्दगी में जब कोई करना चाहेगा करी लेगा इंटरनेट के दुनिया में गूगल के दुनिया में मैं क्या पढ़ा लूँग आपको सब गूगल पर उपलाब दा है सब ओनलेन अवेलेबल है जो टीचर बदना चाहरे हैं समझ लेए अब teacher का काम knowledge देना नहीं है knowledge आपसे ज्यादा आपसे बहतर Google पे है अब आपका काम उससे ज्यादा बड़ा है क्या है? अभी डिस्टस करेंगे मैं केवल एक बात पर फोकस करता हूँ कि मेरे बच्चे या आप लोग peer group pressure से बच सके मैं खुद बचा था अच्छे से बचा था मेरे parents की भूमे का थी मैं जिस hostel में रहा उस hostel में लगबख सब drink करते थे college के दिनों में मैं नहीं करता था मुझे कभी ज़रूरती ने लगए उस चिस के तो नहीं लगए तो नहीं किया अच्छे बात सिर्फ इतनी है मैं ये नहीं कहा रहा कि drink करना अच्छी बात है कि बुरी बात है वो तो individual फैसला हर कीजी कहा लेकिन मैं अच्छे और होने के बाद बच्पन में ने मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर चार लोग मुझे दबाव डाले और मैं उनके दबाव में आ जाऊँ ये ठीक नहीं मुझे ध्यान है कि हमारे होस्टल की नाइट समती थी फ्राइड़ी की रात है वाडन साब शुटी पे हैं दस बारा लोग एक कमरें में बैठे हैं शराब की बोतल खोल ली है या बीर जो भी है सब का मन है पीने का वो एडल्ट्स हैं 18 प्लस के थे वो शहाद लीगली एराउट होगा उनके लिए मुझे नहीं पता और जो रोग नहीं पीना चाहते हैं उनको दबाव बना रहे हैं कि आ पी के दिखा तो मर्द है तो पी के दिखा बड़ा होगे तो पी के दिखा जब भी कोई ऐसा दबाव बनाए न इतना भी दबाव में नहीं आना है जैसे को बोले बड़ा है तो पी के दिखा आपको बोलना है मैं इसको पी के दिखा मर्द है तो पीके दिखा मैं इसको पीके बिना ही मर्द रहता हूँ तो मैं इसको पीके मर्द बनते हो हम ऐसी मर्द हैं भई दोस्त नहीं है क्या हमारा तो क्या बोलना है अगर तुम्हारी दोस्ती के लिए मुझे पीने ही पड़ेगी शराब तो मेरी दोस्ती के लिए तुम छोड़ दो नहीं सकते है अगर तुम छोड़ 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 नहीं सकते है अगर मैं किसे दबाव में ना आया हूं, ना हूंगा। इसको बोलते हैं assertiveness, अपनी शर्टों पर जियूँगा, इसी के दबाव में ने जियूँगा। जो गलत है, गलत है, नहीं करना है, तो नहीं करना है।